Hello friends, welcome to YouTube channel being engineer. तो दोस्तों हम अपनी सीरीज कंटिन्यू करने वाले हैं। तो question 116, the suitable spacing of timber pile is, so option D 90 centimetre. तो हम देख लेंगे दोस्तों टिम्बर पाइल कैसा होता है। तो आपको दिख रहा होगा दोस्तों यह है एक पिक ऑफ टिम्बर पाइल। सबसे पहली बात, अगर आप इसे अंडर वाटर इस्तेमाल करते हो तो इसकी लाइफ काफ़ी अच्छी होती है, लेकिन अगर कंटिन्यूसली ड्राइंग एंड वेटिंग हो रहा है अल्टरनेटली तो आपका टिम्बर पाइल ज़्यादा लॉन्ग लाइफ नहीं दे पाएगा, ठीक है। तो आपका स्पेसिंग कितना होगा दोस्तों, 90 centimetre. Okay, then next question है, the disease of dry rot in a timber is cause by option A lack of ventilation. Okay, the main cause is lack of ventilation. तो हम एक बार देख लेंगे कि ड्राई रॉट और वेट रॉट क्या होता है। तो दोस्तों आपको जो इमेज दिख रही है, ठीक है, तो this is your dry rot and this is your wet rot. Okay, तो दोस्तों दोनों आपको पिक्स दी है, तो आप देख सकते हो कि dry rot and wet rot कैसा होता है और आप इसे देखकर आइडेंटिफाई कर सकते हो। The next is pick up the correct statement from the following. The louvered door is generally provided in the bathrooms. Flush door is generally provided in the dining room. Revolving door is generally provided in the cinema halls and sliding door is generally provided in showrooms. So the correct statement is revolving door is generally provided in the cinema halls. तो दोस्तों louvered door, flush door, revolving door, sliding door क्या होता है, कैसे होते हैं और कहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं, हम देख लेंगे उसे, ठीक है। तो दोस्तों this is your louvered door. Okay, तो इसकी खासियत ये होती है दोस्तों कि आपको एयर वेंटिलेशन मिल जाएगा और साथ ही साथ लाइटनिंग भी मिल जाएगी, ठीक है, और आपकी प्राइवेसी भी डिस्टर्ब नहीं होती है यूजिंग द लैवर्ड डोर, ठीक है। नेक्स्ट डोर है आपका, this is your flush door. Okay, तो दोस्तों हम इसे जनरली यूज़ करते हैं for bedroom, for our toilet bathrooms. Okay, तो दोस्तों ये नॉर्मल uh, फ्रेम पर हम प्लाईवुड की शीट्स अप्लाई करते हैं, ठीक है, ज़्यादा स्ट्रेंथ नहीं होती है, आप इसे एक्सपोज टू एटमॉस्फेयर इस्तेमाल नहीं कर सकते हो। This is your flush door. Then this is your sliding door, revolving door, sorry. Okay, तो रिवॉल्विंग डोर हमने कहाँ देखा है दोस्तों, आप जब भी सिनेमा हॉल पे देखते हो, ठीक है, या फिर आप मॉल में जाते हो तो आपको रिवॉल्विंग डोर दिख जाता है, ठीक है। देन स्लाइडिंग डोर. ओके दोस्तों स्लाइडिंग डोर्स आपको एंट्रेंस पर देखने मिल जाता है, या फिर आप कोई कमर्शियल बिल्डिंग्स में जाते हो तो वहाँ पर भी आपको देखने मिलता है। एस्थेटिकली काफ़ी अच्छा होता है और जहाँ पर आपको आपका इंटीरियर शो करना होता है तो वहाँ पर भी आप स्लाइडिंग डोर का इस्तेमाल कर लेते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, the minimum distance between the centres of a bulb of a diameter D U of multi under rim pile is. काफ़ी कॉमनली पूछा गया क्वेश्चन है, तो इसका आंसर है 1.5 D U, option C is correct. तो अंडर रिम पाइल कैसा होता है देख लेंगे। तो दोस्तों अंडर रिम पाइल्स की डायग्राम आपको दी है, आपको अंडर रिम्स दिख रहे होंगे, ठीक है। तो ये होते हैं आपके दोस्तों अंडर रिम्स। ओके, तो यहाँ पर वन बल्ब दिए हैं, यहाँ पर दो बल्ब दिए हैं। तो आपका जो मिनिमम डिस्टेंस होता है वो कितना होता है, 1.5 टाइम्स ऑफ डी होता है, ठीक है। और दोस्तों जहाँ पर आपको बेरिंग कैपेसिटी काफ़ी कम मिल रही है, फॉर एग्जांपल अगर आप ब्लैक कॉटन सॉइल की बात करते हो, ठीक है, तो आप by providing the under rim आपकी बेरिंग कैपेसिटी काफ़ी हद तक बढ़ा सकते हो, ठीक है। तो ये है आपका अंडर रिम पाइल्स। देन नेक्स्ट देख लेंगे दोस्तों हम लोग, the stone masonry of finely dressed stones laid in a cement और लाइम इज. ओके, तो दोस्तों stone masonry of finely dressed है, जब भी आपको फाइनली ड्रेस्ड वर्ड मिलेगा वो ऑब्वियसली होगा कौन सा, एशलर मैसनरी, ठीक है। मैसनरी पर हमने डिटेल लेक्चर्स देखा है दोस्तों, अगर आपको देखना है तो आप देख सकते हो। तो हम अब यहाँ पर अभी शॉर्टली देख लेंगे एशलर मैसनरी कैसी होती है। दोस्तों आपको दिख रहा है जो भी स्टोन्स इस्तेमाल किए गए फाइनली ड्रेस्ड है, तो this is your ashlar fine without mortar, okay, and this is also your ashlar fine with mortar. तो मैंने आपको दो पिक्स दिए, होप आपको समझ गया होगा। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है, the vertical post placed at the top and the bottom ends of a flight supporting the handrail are known as. Okay, तो दोस्तों ये स्टेयर रिलेटेड क्वेश्चन है, तो ये है हमारा option B, newel post, newel post. Okay, तो vertical post placed at the top and the bottom ends of a flight. Okay, तो दोस्तों आपको पता है कि फ्लाइट में मिनिमम नंबर ऑफ स्टेप्स कितनी होती है, थ्री होती है, मैक्सिमम आप ट्वेल्व रख सकते हो। आपने ट्रेड और राइज के बारे में तो देखा था हमने इसके पहले डायग्राम में कि आपका मिनिमम जो ट्रेड होता है कितना होना चाहिए, should not be less than hundred and should not be greater than one eighty. और आपका राइजर कितना होना चाहिए दोस्तों, हमने देखा था should not be greater than one eighty. Okay, तो अभी हम देखने वाले हैं this is your picture of newel post. ठीक है दोस्तों, तो आपको जो दिख रहा है ये है आपका newel post. Okay, this is your newel post. ठीक है, then pick up the incorrect statement from the following. The function of foundation is to distribute the load of superstructure over a large bearing area. No timbering is required for shallow trenches. Shallow foundations can be constructed on made-up soil and black cotton soil is very good for foundation bed. तो दोस्तों इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है, option D, because black cotton soil is not very good, okay, is, is very bad for our foundations. Okay, तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट होता है, बाकी सभी ऑप्शन जो है करेक्ट है। ओके, तो दोस्तों एक बार हम देख लेंगे कि बेरिंग कैपेसिटी कितनी होती है। अब याद रखना दोस्तों कि यहाँ पर मैं आपका यूनिट जो दिया है आई बी पर फीट स्क्वायर में दिया है। ओके, तो ये डायग्राम, ये टेबल आप याद नहीं रखे तो भी चलेगा, ठीक है। बस आप इतना याद रखिएगा कि ग्रेवल की सबसे ज़्यादा बेरिंग कैपेसिटी होती है कितनी, फोर थाउजेंड के आसपास। Okay, four thousand kilonewton per M M square. Okay, then next है हमारा दोस्तों, for the construction of flyovers in the sandy soil the type of foundation provided is. Okay, तो फॉर सैंडी सॉइल, ठीक है, तो आपको प्रोवाइड करना होता है पायर फाउंडेशन। पायर फाउंडेशन जब भी आप फ्लाईओवर का कंस्ट्रक्शन देख रहे होंगे दोस्तों तो आपको पायर कंस्ट्रक्शन देखने मिल जाएगा। अब पायर किस तरह होते हैं देख लेंगे हम, एक बेसिक डायग्राम है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको देखने मिलेगा this is your pier cap, okay, ये है आपका pier cap. Then this is your pier, this is your main body, ये आपका मेन बॉडी है, देन आपका पाइल कैप है, और ये आपका जो होता है बेसिकली वो होता है आपका पाइल्स। तो ये पूरा स्ट्रक्चर होता है दोस्तों हमारा pier. Okay, then for a rectangular foundation of width B, the eccentricity of the load should not exceed option D, B upon six means width by six. Okay दोस्तों, कॉमनली क्वेश्चन है, आपको कई बार रिपीटेडली पूछा गया है, तो आप याद रख लीजिए कि for rectangular foundation the eccentricity of the load should not exceed B by six. दोस्तों आपको यहाँ पर मैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ फुटिंग्स की डायग्राम दी है। सबसे पहले दिया है आपको wall footing, simple spread footing is option B, C है आपका स्टेप और पेडेस्टल फुटिंग, देन आपको स्लोप फुटिंग दिया है, कंबाइंड फुटिंग है ऑप्शन ई, एफ में दिया है आपको स्ट्रैप फुटिंग। ओके, तो दोस्तों आजकल हम स्ट्रैप फुटिंग का इस्तेमाल काफ़ी कर रहे हैं क्योंकि हमें कंजेस्टेड एरिया में कंस्ट्रक्शन करना होता है। देन मैट और राफ्ट फाउंडेशन, इसका भी इस्तेमाल हो रहा है। देन पाइल फाउंडेशन दोस्तों कहाँ इस्तेमाल करोगे, जब भी आप हेवी स्ट्रक्चर बना रहे हो, और ड्रिल्ड बेल्ड पाइल। ओके, तो ये कुछ टाइप्स ऑफ फुटिंग्स है। Then next question, the type of pile which is driven at an inclination to resist the inclined forces is known as. Okay, तो दोस्तों एक ऐसा पाइल जो हम ड्राइव करते हैं टू द इंक्लिनेशन, किस लिए, to resist the inclined forces is called option C batter pile, उसे कहते हैं हम बैटर पाइल। ओके, तो देख लेंगे हम। तो दोस्तों आपको दिख रहा है कि this is your batter pile and this one is your vertical pile. Okay, और यह है आपका एम्बैंकमेंट। तो दोस्तों हम इसे क्यों प्रोवाइड करते हैं, जिससे आपको अच्छी ग्रिप मिल जाती है, ज़्यादा बेरिंग कैपेसिटी मिल जाती है। ओके, इससे अच्छा फ्रिक्शन और फोर्सेस मिल जाते हैं। Then the maximum bearing capacity of a soil is that of option D hard rock. ठीक है, हार्ड रॉक का सबसे ज़्यादा बेरिंग कैपेसिटी होता है दोस्तों, और वो कितना होता है कि 4000 kilo newton per metre square. Okay, कितना होता है, 4000 kilo newton per metre square. Then dense sand and gravel का होता है दोस्तों 400 kilo newton per metre square. Medium dense sand and gravel का होता है दोस्तों 200 kilo newton per metre square. Then loose sand and gravel का होता है 75 kilo newton per metre square. Firm clay soil का होता है 100 kilo newton per metre square and soft clay soil का होता है 35 kilo newton per metre square. तो आप याद रखिएगा दोस्तों कि रॉक का कितना होता है 4000 kilo newton per metre square. Then pick up the correct statement from the following. The cavity of a cavity wall should start near ground level. The cavity of a cavity wall should terminate near eaves level of sloping roofs.
<clears throat> The cavity of a cavity wall should terminate near coping of flat roof with a parapet wall. Okay, तो so all the option are correct. ठीक है तो दोस्तों एक बार हम देख लेंगे कि कैविटी वॉल क्या होता है। तो दोस्तों आपको दिख रहा है कि कैविटी वॉल हमारी दो पार्ट में बनी होती है। सबसे पहले इनर वॉल होता है, देन आउटर वॉल होती है, और जो बीच में पोर्शन होता है दोस्तों वहाँ पर हम प्रोवाइड करते हैं क्या, कैविटी होती है, और उसमें हम इंसुलेशन प्रोवाइड करते हैं, जिससे क्या होगा कि आपको sound proof plus heat proof मिल जाएगा, एक अच्छा इंसुलेशन मिल जाएगा आपके होम के लिए। ठीक है, तो this is cavity wall. Again आपको कुछ डिटेलिंग दिया है इसमें, कुछ वेब होल्स के बारे में दिया है, फ्लशिंग मेटल टाइल्स के लिए जगह कहाँ प्रोवाइड की जाती है। ठीक है, तो ये एक्स्ट्रा डायग्राम मैंने प्रोवाइड की दोस्तों, आप देख लीजिएगा। Then the thickness of reinforced brick partition wall is generally kept option B 10 centimetre. एक काफ़ी फेवरेट क्वेश्चन है एसएससी का, काफ़ी बार पूछा गया है कि the thickness of reinforced brick partition wall is generally kept 10 centimetre. तो दोस्तों आपको डायग्राम दिख रही है, the reinforced brick work is the one in which the brick masonry is strengthened by the provision of mild steel bar, hoop iron and expanded metal mesh. Okay दोस्तों आप इसमें स्टील बार इस्तेमाल कर सकते हो। फॉर एग्जांपल यहाँ पर आपने स्टील बार इस्तेमाल किया है और यहाँ पर आपने मेटल मेश इस्तेमाल की है। ठीक है, तो बाय मेटल मेश या फिर हुप आयरन, ठीक है, या एक्सपांडेड मेटल मेश आप इस्तेमाल कर सकते हो for reinforce brick wall. The next question है दोस्तों, the term string is use for option C a sloping member which supports the steps in a stair. Okay, again एक क्वेश्चन आया है दोस्तों स्टेयर के ऊपर। तो स्ट्रिंग क्या होता है कि a sloping member which supports the steps in the stair. तो देख लेंगे डायग्राम, दिख रहा है आपको दोस्तों कि ये स्लोपिंग मेंबर है, ठीक है, और ये सपोर्ट करता है किसे, स्टेयर को। ओके, अब दोस्तों आपने इसे सपोर्ट करवाया है ट्रेड और राइजर को, और याद रखना है कि आपने जो एंगल होता है, ठीक है, तो 25 डिग्री से तो 40 डिग्री के बीच में देना होता है। ठीक है, तो आप जो स्लोपिंग एंगल होता है वो भी याद रखिएगा कि 25 डिग्री टू 40 डिग्री के बीच में आपने एंगल प्रोवाइड करना है for your, uh, flights. Okay, then next है दोस्तों, the 90 centimeter by 9 centimeter side of a brick as seen in the wall face is generally known as. Okay, तो अगर आपको 90 बाय 9 सेंटीमीटर साइड दिख रहा है ब्रिक का तो आप उसे कहते हो स्ट्रेचर। ओके, तो आपको एक डायग्राम दिख रहा है दोस्तों कि आपको कौन सा फेस शो कर रहा है। दिस इज योर 19, ये आपका 90 का है और ये जो फेस है आपका ये है आपका 9। ओके, तो 90 बाय 90 बाय 9 का फेस आपको दिख रहा है, तो ये है दोस्तों आपका स्ट्रेचर बॉन्ड। होप आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। इसी तरह से हम अपने लेक्चर की सीरीज कंटिन्यू करेंगे। आप में से किसी का सजेशन आया था कि म्यूज़िक नहीं चाहिए, तो दोस्तों मैंने कोशिश की है कि जितनी कम आवाज़ हो सकती है हम अपना लेक्चर कंडक्ट करवाएं। अगर आपकी कोई सजेशंस हैं, कुछ क्वेरीज है तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप नए हो तो। Thank you for watching, thank you.